तूर रहिल कॉंग्रिस पार्टिय फरी एक वकत सट्टा खोरी ना लालच थी देश नी एकता अने सुरक्षा रमत रमवानों इरादो व्यक्त करियो छे जमु कश्मीर नी चूटनी वा कॉंग्रिस पार्टिय पोतानों दबदबु मजबूत करियो छे अबदुला परिवार नी जमु कश्मीर नी नाशनल कॉंफरेंस साथे गट बंधन करियो छे देश नी जानता जानवा मांगे छे कि शू आरेते कॉंग्रिस पार्टिय ना मैनिफेस्टों मा आपवामा आवेल वचनों नू समर्थन करी रही छे जमुने कश्मीर मा अलग ध्वज नू वचन आपो छो आप प्रश्णों उबो करियो शू कॉंग्रेस से आर्टिकल 300 सिंतेर अने कलम पात्रेस एने पाचीलेवानी देश ने करी फरिया आतंक वाद नक युग मा दकेलवा मांगे छे नैशनल कॉंफरेंस पार्टि नी विभाजन कारी विचार सर्ण नी अने नीतियोंने समर्थन आपतों कॉंग्रेस नों चेरों हवेलोकों नी सामे आवी गयो छे एम गुजरात्म मुख्य मंत्री वुपिंद्र पटेले कॉंग्रेस से आड़े हातों लिदा अने तेमनों उपर घणा सवालो पन करया एक दस्त से सत्ता से विमुक कॉंग्रेस पार्टी ने सत्ता की लालच में देश की एकता और सुरक्सा के साथ खिलवाल करने की मंसा फिर एक बार प्रगट की है जंबू कश्मीर चुनाओं में अब्दुल्ला परिवार की जंबू कश्मीर नेशनल कॉंफरेंस के साथ गड़त बंदन करके कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मनसूबों देश के सामने रखा है देश की जंता जानना चाहती है कि नेशनल कॉंफरेंस पार्टी ने गोशना प्रत्रम में किये वादों का इस प्रकार से समर्थन कर रही कॉंग्रेस पार्टी क्या जंबू कास्मीर में फिर से अलग जंडे के बादे का समर्थन करती है जवाब दीजिए क्या कॉंग्रेस पार्टी तिन सो सितेर और आर्टिकल पैटिस ए वापस लाकर जंबू कास्मीर को फिर से असान्ती और अंतकवाद के युग में धकेलना चाहती है कास्मीर को और्टनोमिन देने की नेशनल कॉंफरेंस पार्टी की विवाजनकारी शोच और नित्यों का समर्थन करने वाली कॉंग्रेस का असली चहरा अब लोकों के सामने आ गया है इसमें कोई दो राय नहीं है कि कॉंग्रेस ने सत्ता हांसिल करने के एक मात्र इरादे से ही नेशनल कॉंफरेंस के साथ गटबंदन किया है